Welcome all of you in my electro instrumentation channel. Friends, आज का हमारा टॉपिक है वेट H2S Detector क्या होता है और इसका calibration कैसे करते हैं। तो उससे पहले फ्रेंड्स हम कुछ बेसिक को अंडरस्टैंड कर लेते हैं, इस ट्रांसमीटर का यूज़ क्यों करते हैं इससे पहले हम समझ लेते हैं। देखिए, ये हमारा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है, यानी कि Sewage Treatment Plant. तो Sewage Treatment Plant होता क्या है, यहाँ पे हमारे सीवेज को ट्रीट किया जाता है, यानी कि जो भी हमारे फैक्ट्रीज से इफ्लुएंट्स आते हैं और या हमारा म्यूनसिपल से जो वेस्टेज वाटर आता है उसको ट्रीट किया जाता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि इस प्लांट को हम सेटअप क्यों करते हैं। तो इस प्लांट को इसलिए सेटअप किया जाता है फ्रेंड्स कि जो भी हमारे घर से, यानी घर से हमारे जो वेस्ट वाटर निकलता है या हमारे टॉयलेट से निकलता हो, चाहे वॉशिंग से, बाथिंग से, तो उसका एक ड्रेनेज होता है। ड्रेनेज होता है वो जाता है म्यूनसिपल में, म्यूनसिपल के थ्रू ये प्लांट में आता है और वो रिसाइकल होकर रीयूजेबल बनाता है। ठीक है फ्रेंड्स, वो नेचुरल भी ट्रीट होता है, लेकिन नेचुरल ट्रीट होने में बहुत टाइम लगता है। इसके लिए इस प्लांट को सेटअप किया जाता है कि हमारा जो भी वेस्ट वाटर है उसको हम दोबारा यूज़ कर सकें। और फ्रेंड्स, ये दूसरा देखिए, सबसे मेन मेजर फैक्टर ये है कि जो हमारा इंडस्ट्रीज से हमारा वेस्ट आता है और आके वो रिवर में मिक्स होता है, मिक्स होता है, वो बहुत ज़्यादा केमिकल उसमें भरा रहता है और वो मास लेवल पर वाटर पॉल्यूशन क्रिएट करता है। तो इससे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, इससे बचने के लिए हम एक ऐसा पाइपलाइन इस्तेमाल करते हैं जो हमारे जो इंडस्ट्रीज से वेस्ट वाटर आता है वो डायरेक्ट कहाँ जा चला जाए, वेस्ट वाटर प्लांट में चला जाए, ट्रीटेड प्लांट में चला जाए, वहाँ से वो ट्रीट होकर अच्छा वाटर बन जाता है। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं कि हमारे इस प्लांट में कैसे फंक्शन करता है। तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होते हैं। प्राइमरी होता है, प्राइमरी ट्रीटमेंट होता है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है, टर्शियरी ट्रीटमेंट होता है। उसके बाद ही हम यूज़ कर सकते हैं उस वाटर को जो वेस्ट वाटर हमारे प्लांट में आता है, माने सीवेज प्लांट में आता है। तो यहाँ पे एक डायग्राम में अपन देख सकते हैं कि कैसे घर से, इंडस्ट्री से हमारा वेस्ट वाटर आता है और डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होकर यूजेबल होता है। फिर यहाँ पे देखिए, पहले स्क्रीनिंग होती है उसका और डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस होता है। इसमें आप फ्लो डायग्राम में अपन देख सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फ्लो डायग्राम में इसमें हम देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अब एक इंपॉर्टेंट यूनिट के बारे में बात कर लेते हैं, Odour control यूनिट। ये नाम से ही पता चल रहा है कि ये स्मेली गैस को कंट्रोल करने के लिए और वेंटिलेट करने के लिए यूज़ होता है। ये हमारे जो भी सीवेज प्लांट होते हैं इसमें इसका सेटअप रहता है और ये हमारे जो भी हजार्डस गैस इमिट होते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। फ्रेंड्स, जो हजार्डस गैस होता है उसमें सबसे प्रोमिनेंट होता है H2S gas, यानी Hydrogen Sulphide. यहाँ पे हम देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा पॉइजनस गैस होता है और ये इसका स्ट्रक्चर है, उसके स्ट्रक्चर देख सकते हैं, और जो हमारे लंग्स को पैरालाइज करता है और ये बहुत ज़्यादा फ्लेमेबल भी होता है, आग लगने का खतरा भी रहता है। फ्रेंड्स, H2S को एलिमिनेट करने के लिए हम कुछ एजेंट को ऐड करते हैं, जैसे केमिकल एजेंट हो गया सोडियम hypochlorite, इसको हम लोग स्क्रबर में ऐड करते हैं जिससे हमारा H2S को न्यूट्रलाइज होता है। तो यहाँ पे इस रिएक्शन में भी देख सकते हैं, इसको ब्लीचिंग प्रोसेस भी बोलते हैं। फ्रेंड्स, ब्लीचिंग के लिए और भी पोटेशियम परमैंगनेट के थ्रू भी करते हैं और हाइड्रोजन परऑक्साइड को भी ऐड करके हम ब्लीचिंग कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, ये एक पूरा ओसीयू का सेटअप है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टैंक से हमारे हजारस गैस आते हैं और यहाँ पे उसका वेंटिलेशन और फिल्ट्रेशन होता है। तो इसी में यूज़ होता है हमारा जो wet H2S monitor. So friends, ये हमारा वेट H2S monitor है। इसमें ये देखिए, ये सेंसर केबल है। सेंसर केबल हमारा कहाँ से आता है? ये ऊपर टॉप पार्ट पे हमारा सेंसर लगा हुआ है, वहाँ से हमारा कंडक्ट के थ्रू इसमें एक सेंसर केबल आया हुआ है जिसका हम लोगों ने ग्लैंड किया हुआ है। देखिए यहाँ सीलेंट भी फिल किया है। सीलेंट हम क्यों फिल करते हैं कि हमारा जो हजार्डस गैस है फ्रेंड्स ऊपर से वो हमारे ट्रांसमीटर बॉडी में नहीं आए। और ये ग्लैंड एक्सप्लोजन प्रूफ ग्लैंड होता है, ठीक है। इसको हम लोग ग्लैंड करते हैं इस ट्रांसमीटर में। अब रूट देख लेते हैं कि हमारा सेंसर केबल आया कहाँ से है। तो ऊपर एक सेंसर लगा हुआ है, वो कंडूट के थ्रू हमारा ट्रांसमीटर बॉडी में आता है। ये देखिए, ये सेंसर हमारा अपर पार्ट में जो हमारा टैंक होता है ना, कार्बन एक्टिवेटेड टैंक, इसको एब्जॉर्बर टैंक भी बोलते हैं, उससे हमारा जो सेंसर है वो अटैच रहता है। हम लोग अटैच करके यही सेंस करता है H2S को। तो अभी मैं इस सेंसर को बाहर निकाल के आपको दिखाऊंगा कि ये कैसा होता है। तो देखिए, मैं अभी ओपन कर लेता हूँ इसको और ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि ये होता कैसा है। तो फ्रेंड्स, यही है सेंसर, ये हमारा H2S को सेंस करता है। अभी मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ, बाहर निकाल के भी आपको दिखाऊंगा कि देखिए ये कैसा होता है। ये ब्लैक कलर का है ना, यही सेंसर है जो सेंस करेगा हमारा H2S को। और ये इसके पार्ट्स को ओपन कर लेते हैं और देखिए ये यही छोटा सा जो है ब्लैक कलर का पार्ट है, ये हमारा सेंसर होता है। वो सेंस करता है H2S को और सेंस करके हमारे नीचे ट्रांसमीटर को भेजता है। अब फिर ट्रांसमीटर हमारे पीएलसी को भेजता है और उसके रिस्पेक्टिव में हमारे लॉजिक में जो भी फंक्शन होते हैं वो होते हैं। फ्रेंड्स, इसको दोबारा मैं री इंस्टॉल कर देता हूँ और देखिए इसको अटैच करके इस बॉडी के साथ कनेक्टर अडेप्टर के साथ और इसको यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद देखिए यही सेंसर है जो हमारा सेंस करेगा H2S को और हमारे ट्रांसमीटर को जाएगा, बॉडी को जाएगा, फिर वहाँ से उठ के हमारे पैनल को जाता है। अब फ्रेंड्स, ये देखिए यही ट्रांसमीटर है, इसमें हमारा ये क्या है, सिग्नल केबल है और ये हमारा पावर केबल है और ये सेंसर केबल है। तो पावर केबल क्यों यूज होता है, इसमें 230 वोल्ट इसमें यूज होता है इस ट्रांसमीटर को ऑन करने के लिए। और सिग्नल केबल जो हमारा सेंसर सेंस करेगा उसका जो आउटपुट होता है, जो एनालॉग आउटपुट निकलेगा यहाँ से फोर टू ट्वेंटी मिलीएम्स, वो हमारा इस सिग्नल केबल के थ्रू जाएगा ट्रांस पैनल में, हमारे पीएलसी पैनल में। फ्रेंड्स, इसको अब मैं जल्दी से ओपन करके इसके अंदर का आपको दिखाता हूँ कि हमारा जो टर्मिनेशन होता है, यानी कि पावर का टर्मिनेशन और हमारा सिग्नल केबल का टर्मिनेशन, सेंसर केबल का टर्मिनेशन वो कहाँ होता है और इसके इलेक्ट्रॉनिक अंदर के मॉड्यूल्स कैसे होते हैं, ये सब मैं अभी आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पावर का कनेक्शन है, 230 वोल्ट जो पावर का कनेक्शन है यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद ये हमारा देखिए, ये हमारा सिग्नल केबल है जो हमारा पीएलसी से आया हुआ सिग्नल केबल, जो फोर टू ट्वेंटी मिलीएम्स जो आउटपुट निकलेगा हमारा एनालॉग आउटपुट, ये, ये इसके थ्रू जाएगा। फिर हम देख लेते हैं यहाँ पे देखिए, ये फ्रेंड्स अभी कनेक्शन नहीं हुआ है, जो सेंसर केबल है, सेंसर केबल का कनेक्शन इसमें होना है। देखिए ये सेंसर केबल है और इसका अभी मैं कनेक्शन करके दिखाऊंगा। इसके अंदर जो हमारा ये डिस्प्ले के साथ जो हमारा कनेक्शन इसका दिया हुआ है, कैसे कनेक्शन करते हैं।
फ्रेंड्स ये देखिए मैंने सेंसर का केबल का टर्मिनेशन कर दिया है और जो भी सेंसर हमारा सेंस करेगा H2S को, यहाँ पे आएगा वो इन्फॉर्मेशन और वो फोर टू ट्वेंटी मिलीएम्स में हमारे पीएलसी पैनल को जाएगा। फ्रेंड्स ये देखिए यही पीएलसी जो स्पेसिफाइड है ओसीयू को कंट्रोल करने के लिए, इसी में हमारे पूरे कंट्रोलर्स लगे हुए हैं। इसके थ्रू ये सारे हमारे ऑपरेट होंगे, कंट्रोल होंगे। तो अभी मैं इसको ओपन करके दिखाता हूँ कि हमारा पीएलसी कहाँ सेटअप है और डिफरेंट इसके कंपोनेंट्स को हम लोग देख लेते हैं। पीएलसी के अंदर, इस पैनल के अंदर डिफरेंट कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, उस सबको हम देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स ये डिफरेंट कंपोनेंट्स इसके अंदर लगे हुए हैं पैनल के अंदर। अब हम देख लेते हैं जो हमारा ट्रांसमीटर से हमारा जो केबल आया है, वो सिग्नल केबल, वो कहाँ पे टर्मिनेट हुआ है। तो यहाँ पे टर्मिनेट हुआ है इस टीवी में, और उसके बाद यहाँ से जो हमारा रेड कलर का केबल है वो निकल के गया है हमारे कहाँ, ये पीएलसी में हमारा जो कंट्रोलर लगा हुआ है उसमें गया हुआ है, इनपुट में, एनालॉग इनपुट में। फ्रेंड्स इसके बेसिक पार्ट को देख लेते हैं। जो हमारा जो कंट्रोलर लगा हुआ है, सी पीएलसी लगा हुआ है, इसका जो बेसिक पार्ट क्या होता है, सीपीयू होता है और इनपुट आउटपुट मॉड्यूल होता है। इनपुट आउटपुट मॉड्यूल में फ्रेंड्स हमारा एनालॉग इनपुट, एनालॉग आउटपुट और डिजिटल इनपुट, डिजिटल आउटपुट होते हैं।
फ्रेंड्स इसी ट्रांसमीटर का भी मैं calibration करने जा रहा हूँ। तो इसको calibration करने से पहले देखिए इसके वैल्यूज़ को स्टेबल करना पड़ता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देख लेते हैं प्रोसेस क्या है फ्रेंड्स। ये देखिए इसमें जाके जो मैं प्रेस करूँगा बटन और इसमें जाके मैं calibration मेनू में जाके इंटर करूँगा तो देखिए calibration H2S, इसका ही H2S का ही calibration करना है। फिर रेफरेंस वन में जाकर देखिए वैल्यूज़ को मैं अपन एडजस्टमेंट कर सकते हैं ऊपर नीचे, यानी कि हम लोग वैल्यूज़ को थोड़ा एडजस्टमेंट कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसको इंटर कर दूंगा। देखिए ये हमारा पास लिख के आ गया। फिर अब मैं क्या करूँगा फ्रेंड्स कि H2S का जो सिलेंडर है वो सेंसर की तरफ मैं अटैच करूँगा। फ्रेंड्स ये देखिए यही सेंसर है हमारा जो H2S सेंसर है। इसके साथ मैंने क्या किया है, ये अभी कनेक्ट कर दिया है किसको, H2S gas cylinder को एक पाइप के थ्रू सेंसर के मैं कनेक्ट कर दिया। अब मैं ओपन कर दूंगा और यहाँ से गैस को इंजेक्ट करके देखूंगा कि हमारा सेंसर सेंस कर रहा है कि नहीं। और ये सेंस करके फिर हमारा सेंसर केबल के थ्रू हमारा ट्रांसमीटर में जाएगा और ट्रांसमीटर में वैल्यूज़ चेंज हो रहा है कि नहीं, इंक्रीज हो रहा है कि नहीं, ये अपन चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने कनेक्शन कर दिया है और यहाँ से सप्लाई दे दिया है मैंने। अब ये इसको अब अपन जाके अपन चेक कर लेते हैं ट्रांसमीटर में।
सो फ्रेंड्स यहाँ ट्रांसमीटर के हम डिस्प्ले में देख रहे हैं कि हमारा पीपीएम इंक्रीज़ कर रहा है। ये वैल्यू इसलिए इंक्रीज़ कर रहा है क्योंकि हमने ट्रांसमीटर के सेंसर, जो हमारा सेंसर बॉडी है उसमें H2S को इंजेक्ट किया है। तो इस तरह ही हम इसका calibration करते हैं।